जय हिंद। A great good evening to all. आइए एक नए CURRENT AFFAIRS टॉपिक पे अब हम लोग जो है एक शॉर्ट एंड स्वीट SUMMARY जानेंगे और पूरे के पूरे कह सकते हैं कि यह नेबरहुड से ही रिलेटेड है, हमारे जो है पड़ोसी से ही रिलेटेड है। और एक ऐसे पड़ोसी, एक ऐसे दुराचारी अत्याचारी पड़ोसी जो कि कह सकते हैं कि जिसके भारत के साथ संबंध अच्छे नहीं हैं। ठीक है, तो हम लोग जैसे हैं कि CPEC के बारे में, इसे जो निर्माण कर रहा है और जहां निर्माण हो रहा है, दोनों का दोनों का कॉम्बिनेशन भारत के लिए अच्छा नहीं है। ठीक है, चाहे सिक्योरिटी के दृष्टिकोण से देखें या फिर इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से देखें, बात चाहे चाइना की हो या पाकिस्तान की। ठीक है, क्योंकि CPEC जो है चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, नाम से ही आप, आपको पता चल गया होगा चाइना एंड पाकिस्तान। ठीक है, और एक प्रकार से इकोनॉमिक आर्थिक कॉरिडोर मतलब गलियारा, मतलब दोनों देश मिलकर एक आर्थिक गलियारा बना रहा है। Funded by the Chinese bank to the government of Pakistan. Is that clear? देखो, चाइना के बारे में ऐसा कहा जाता है, इसकी, इसकी डेप्ट एक प्रकार से डिप्लोमेसी है, मतलब कर्जे के जाल में सबको फंसाना। जैसे मान लो जो छोटे-छोटे देश हैं, जो पुअर कंट्री हैं या फिर जो डेवलपिंग नेशन है, वो सारे ऐसे अफ्रीकन नेशन हो गया, या फिर आप सिंपली देख लो जैसे श्रीलंका का एग्जांपल आप इमीडिएट नेबर के रूप में ले लो। ऐसे डेवलपिंग और इमर्जिंग नेशन जो पुअर है लेकिन उसके जो है ना महत्वाकांक्षा है कि वह भी डेवलप्ड करे, वो भी अन्य देशों के समानांतर और पैरेलल खड़ा हो, वैसे देशों के चाइना जो है कर्ज देता है और उसे फिर अपने डेप्ट ट्रैप में फंसाता है और कर्ज ना चुका पाने की स्थिति में उसका कोई पोर्ट, कोई भूभाग या कोई ज़मीन जो है उसे चाइना ले लेता है। वहाँ फिर वो अपना मिलिट्री बेस वगैरह बनाता है या वहाँ की कोई खनिज संपदा उस देश की है उसे ले लेता है कर्ज के ना मिलने के रूप में। तो चाइना की एक अपनी कर्ज देकर ट्रैप करने की जो नीति है, कर्जे में फंसाकर उस देश को मजबूर करना घुटने टेकने के लिए, यह इसकी नीति काम करती है। तो डेप्ट ट्रैप डिप्लोमेसी जो है, और ये सबसे बड़ा कंसर्न का कारण है पाकिस्तान के लिए। और पाकिस्तान के रिसेंटली एक मंत्री के द्वारा यह बयान आया है कि CPEC जैसी कोई परियोजना अगर United Nation of America Pakistan को देती है तो वह चाइना को बाहर कर देगा। <laughs> मतलब एक प्रकार से कह सकते हो ना कि चाइना जो है वह भिखारी है, जो कहीं से भी अगर भीख मिले तो वह लेने के लिए तैयार रहता है, चाहे कितना ही उसको लात जूता कोई मारे उसे कोई प्रभाव नहीं पड़ता, उसे भीख मिलना चाहिए। ठीक है, it is undiplomatic term but we can use for entertainment.
Now the debt trap diplomacy concern for Pak. Pak के लिए भी चिंता का विषय है कि भाई, और स्वाभाविक सी बात है कि पाक तो आज अमेरिका इतना इसको कर्ज दिया उसको भी नहीं चुका पाया, अभी देखो चाइना दे रहा है, चाइना भी नहीं चुका पाएगा, चाइना का भी कर्ज नहीं चुपा, चुका पाएगा। अभी देखो दूसरे दूसरे देश में मांगते रहता है, ठीक है। तो खैर इसका काम ही है मांगना। तो कंसर्न फॉर पाक। और सबसे बड़ी बात यह है कि भाई यूएसए दूर बैठा है, मतलब फिजिकली यूएसए का जितना भी पाकिस्तान को कर्ज दिया वो पाकिस्तान से बहुत दूर है, भले ही डिप्लोमेटिक बहुत बार पाकिस्तान जो है यूएसए का सपोर्ट भी किया हो, बट चाइना जो आपके नज़दीक बैठा है, पाकिस्तान के नज़दीक। और सबसे बड़ी बात है कि जो CPEC की प्रियोजना है, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, वह चाइना को पाकिस्तान से लिंक करते हुए अरबियन सी में उसे मिलाएगा। तो जितने भी रोड का कंस्ट्रक्शन हो रहा है, डैम बन रहे हैं, मल्टी मॉडल प्रोडक्ट है, वो प्रोजेक्ट है। अब है कि अगर आप जो है कर्ज नहीं चुकाएँगे तो वो जो प्रोजेक्ट बन रहा है पूरे के पूरे चाइना उस पर कब्जा कर लेगा, और साथ-साथ चाइना में जो थोड़ी बहुत इकोनॉमिक रिसोर्सेस है उसे एक्सप्लॉइट करेगा। भाई चाइना को जो है देने के लिए है ही क्या, वो गधे बेचकर भी पैसा नहीं चुका सकता, ठीक है। तो ये चीज़ है कि China put political and economic ascendancy across the globe. और चाइना जो है पूरे के पूरे विश्व में जो है उसकी एक नीति है कि वो डेप्ट ट्रैप के जरिए सभी देशों को जो है अपने पाले में मिलाना, अपने अधीन करना, और एक प्रकार से यह चाइना का एक्सटेंडेड एक्सपेंशनिज्म की थेसिस है और फॉर्मूला है। Is that clear? Now the concessional loan to the developing country, और जो भी डेवलपिंग कंट्री हो रहे हैं, मतलब जो विकसित देश नहीं, वो तो जो विकसित है वो तो उसके बाद खुद पैसा है, जो अभी विकासशील देश है, जो डेवलपिंग नेशन है, उसे यह लोन प्रोवाइड कराता है और डेट ट्रैप में फंसाता है, ठीक है। And large scale infrastructure project, और किन किन चीज़ों में यह पार्टिसिपेट करता है या इन्वेस्ट करता है, तो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट में, ठीक है, उसके क्रिएशन में यह कर्ज देता है। In low and middle income country, तो बहुत सारे ऐसे, ठीक है, अफ्रीकन कंट्री भी हो गए, बहुत सारे छोटे-छोटे आइलैंड नेशन भी हो गए, जहां इसको कुछ स्ट्रैटेजिक और इकोनॉमिक लाभ दिखता है वहां यह जो है अपना पासा फेंकता है। आगे है CPEC के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। तो 2015 में जो है यह स्कीम लॉन्च किया गया था, फ्लैगशिप स्कीम है, मल्टी बिलियन डॉलर स्कीम है। इसे इसका जो नाम है belt and road initiative, belt and road initiative, गलियारा या रोड या बेल्ट जो भी को, मतलब पूरे के पूरे पाकिस्तान से होते हुए चाइना को अरबियन सी में एसेस करवाएगा, गोदावर पोर्ट के से ये निकालेगा। तो चाइना का एसेस जो होगा, मान लो कई बार जो है भारत के साथ कॉन्फ्लिक्ट होता है तो भारत बोलता है ना कि अंडमान निकोबार में, ठीक है, चाइना को दबोचे हम लोग मारेंगे, क्योंकि चाइना का जितना भी शिप इधर से ही निकलता है। कई बार चाइना कहता है कि South Asia, South China Sea में जो है कोई भी जाएगा तो चाइना से परमिशन लेगा। तो फ्री मैरीटाइम के लिए जो है यह ज़रूरी है कि मतलब पूरी के पूरी समुद्र की जो यात्रा है वो बिना किसी इंटरफेयर का हो। लेकिन साउथ चाइना सी पे जो है चाइना क्लेम करता है। अब कभी भी मान लो भारत पाक, भारत चाइना के साथ युद्ध होता है तो मान लेते हैं कि चाइना का जितना भी एक्सपोर्ट और इंपोर्ट होता है जहाज़ के ज़रिए, वो जो भी इंडियन ओशन से होके गुजरेगा, वो जो हमारा कह सकते हैं कि अंडमान एंड निकोबार जो है स्ट्रैटेजिक लोकेशन पे है, वहाँ से सारी शिपें गुजरती हैं, तो वहाँ पर हम उसे घुटने टेकने पर मजबूर कर सकते हैं। लेकिन अगर CPEC सक्सेसफुल हो जाता है, ठीक है, तो चाइना का एसेसिबिलिटी डायरेक्ट इसके जिनजियांग प्रोविंस से ग्वादर पोर्ट होते हुए पूरे के पूरे अरबियन सी में हो जाएगा। तो एक प्रकार से कह सकते हैं China will get one of the one another alternative route to reach the Arabian Sea और अरब कंट्री, ठीक है, तो वेस्टर्न एशिया। तो एक प्रकार से यह बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को इनिशिएट किया गया था, ठीक है। आगे हम बात करते हैं CPEC, जिसमें कि कंसिस्ट करता है हाईवे, हाईवे जो होता है रोडवेज कह सकते हो, रेलवेज और पाइपलाइन, ठीक है, तीन तरह के या फिर मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट भी इसे कहा जाता है, ठीक है। यह लिंक करेगा ग्वादर पोर्ट कहो या फिर ग्वादर सिटी कहो, साउथ वेस्टर्न पाकिस्तान, ठीक है, और China north western Xinjiang province. Clear हो गया। या चाइना के जिजियांग प्रोविंस से होते हुए साउथ वेस्टर्न जो ग्वादर जो शहर है वहाँ एक पोर्ट भी है, मतलब एक प्रकार से बंदरगाह, वहाँ तक ये परियोजना और लिंक जो है बिछेगा। आगे है financed by highly subsidised loan, और वहाँ की जो बैंक है, मतलब चाइना का जो बैंक है वो जो है इस CPEC प्रोजेक्ट के लिए पाकिस्तानी गवर्नमेंट को फाइनेंस्ड कर रही है, मतलब लोन दे रही है, कर्जा दे रही है। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि कई बार न्यूज में आता नहीं है क्योंकि पाकिस्तान की जो मिलिट्री वगैरह है इसे दबा के रह, मतलब न्यूज को आने बाहर नहीं देती है। लेकिन वहाँ के जो लोकल है, जैसे ये सबसे बड़ा इंडिया का कंसर्न है कि ये पीओके से पास कर रहा है पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर से, ठीक है। और सबसे बड़ी बात है कि जो वहाँ के लोकल लोग हैं ना, वो इस प्रोजेक्ट का विरोध कर रहे हैं। वो इसलिए कि चाइनीज़ का जो बिहेवियर है वो चिंता का कारण है, और जो इस प्रोजेक्ट में कार्य कर रहे हैं वो चाइनीज़ के मिलिट्री हैं, नहीं तो चाइना का चाइनीज़ है या मतलब चाइना के देश के नागरिक हैं। तो Chinese soldiers and the civilian working in the project, इस प्रोजेक्ट में चाइना का जो सोल्जर है वहाँ के मतलब सैनिक वगैरह वर्दी में काम करते हैं। तो मतलब एक प्रकार से जो आम लोग होते हैं, जो कॉमन पीपल होते हैं, देखो कहीं भी किसी भी देश में अगर कोई भी प्रोजेक्ट, कोई भी इन्वेस्टमेंट होता है तो क्या होता है, उद्देश्य क्या है कि वहाँ लोगों के रोजगार मिलेगा, वहाँ एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होगा, लोगों को प्रॉफिट होगा, आमदनी होगा। अब इस प्रोजेक्ट में सारे के सारे कर्मचारी चाइना वाला काम कर रहे हैं, जो थोड़ा बहुत लेबर वगैरह है वो पाकिस्तान से बुला लेते हैं। तो बेसिकली कह सकते हैं कि पाकिस्तान के आम लोगों को इससे कोई लाभ नहीं हो रहा है।
हाँ, पाकिस्तान के बड़े बड़े मंत्री भले ही बोलते हैं कि इस प्रोजेक्ट के बन जाने के बाद हम भारत से भी शक्तिशाली संपन्नशाली हो जाएंगे, लेकिन ऐसी वास्तविकता है नहीं। इतनी कर्ज में ही ऐसे ही यूएसए से डूबा हुआ है, पाकिस्तान से डूबा हुआ है कि इसकी सरकार चलाने के लिए कभी आईएमएफ, कभी वर्ल्ड बैंक, कभी अरब नेशन से भीख मांगते रहता है। तो ये पावरफुल कितना होगा वो हम अमेरिका ने इसे तो कहा था कि अगर पाकिस्तान एक एक पत्ते तोड़कर भी हमारे कर्ज वापस करे तो वो पूरा नहीं कर पाएगा। ठीक है, और अभी देखो ये कंसर्न जाहिर भी किया गया है पाकिस्तान के ही मंत्री के द्वारा कि अगर यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका कोई ऐसा जो है इतना ही बड़ा प्रोजेक्ट अगर पाकिस्तान को देता है तो वह CPEC को छोड़कर मतलब वो पूरे के पूरे चाइना को बाहर निकाल देंगे। और यही कंसर्न के कारण यह फिर से न्यूज में आया यह प्रोजेक्ट। ठीक है, आगे है वाई इज इंडिया कंसर्न, और इंडिया कंसर्न क्यों है, इंडिया को चिंता क्यों है इस प्रोजेक्ट को लेकर। सबसे बड़ी बात है पासेस थ्रू पीओके। देखो प्रधानमंत्री मोदी कई बार जो है न्यूज में, कई बार ऐसे कह सकते हैं कि पॉलिटिकल रैली में वो क्या बोलते हुए नजर आते हैं, या फिर देखो जब धारा 370 हट रहा था तो हमारे जो गृह मंत्री अमित शाह हैं उन्होंने क्या बोला, स्पष्ट बोला था कि भारत जो है या फिर पूरे के पूरे पीओके और अक्साई चीन के लिए हम जान भी दे देंगे। कहने का मतलब यह है कि उसे आज न कल भारत वापस लेगा ही। और क्योंकि यह CPEC का जो प्रोजेक्ट है वो वह पीओके पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के से होकर गुजरता है, जो कि भारत के अविभाज्य और अभिन्न अंग का एक हिस्सा है, इसलिए भारत इसके खिलाफ कई बार जो है आवाज भी उठाते रहा है। आगे है चाइना शॉर्टन सप्लाई लाइन। सबसे बड़ी बात है कि मैंने पहले ही बताया कि अगर यह लिंक, यह परियोजना सफल होती है तो चाइना की जो सप्लाई लाइन है वो कम होगी और वह बहुत ही कम समय में जो है अपनी सप्लाई को चाइना से कह सकते हैं कि वेस्टर्न एशिया में और अरब नेशन में और वहाँ से सेंट्रल एशिया में ट्रांसपोर्ट कर पाने में सक्षम होगा। ठीक है, आगे है गोदावरी पोर्ट के बारे में जान लिया, enhanced present in Indian Ocean region, और साथ साथ इसके कारण, इस प्रोजेक्ट के कारण चाइना का जो प्रेजेंस है वह भारत के अरब सागर में और पूरे के पूरे इंडियन ओशियन में भी बढ़ने की संभावना है। आगे अंडरमाइंड इंडियन इन्फ्लुएंस, और साथ साथ भारत के प्रभाव को भी यह झटका देगा और कम करने का प्रयास किया जाएगा चाइना के द्वारा। ट्रांसपोर्ट पाक इकोनॉमी, और स्वाभाविक सी बात है कि जैसे जैसे वहाँ व्यापार का केंद्र अधिक खुलेगा, जैसे जैसे वहाँ ट्रांसपोर्टेशन, कम्युनिकेशन और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप्ड होंगे इस CPEC प्रियोजना और लिंक लाइन के माध्यम से, तो चाइना के साथ साथ जो है पाकिस्तान की इकोनॉमिक और इंफ्रास्ट्रक्चर जो है गतिविधियां भी बढ़ेगी और उनकी कह सकते हैं इकोनॉमी भी इससे कह सकते हैं कि और तीव्र गति से प्रगति करेगी। तो ये अभी भारत के लिए एक चिंता का कारण है कि पाकिस्तान क्योंकि एक ट्रस्टेबल फ्रेंड नहीं है, यह एक एनिमी है, दुश्मन है।
तो दुश्मन अगर विकसित करता है, दुश्मन अगर शक्तिशाली होता है, चाहे आर्थिक दृष्टिकोण से हो या सामरिक दृष्टिकोण से हो, अन्य देश जो उसके दुश्मन है उसके लिए हानि या नुकसान ही होता है। तो पाकिस्तान गरीब बना रहे वही भारत के लिए अच्छा है, नहीं तो वो और बम बारूद बनाएगा और भारत को नुकसान पहुंचाएगा। ठीक है, तो India harm and trust deficit with China. और सबसे बड़ी बात है कि चाइना के साथ भी हमारा ट्रस्ट डिफिसिट है, चाइना के साथ भी कॉन्फ्लिक्ट है। तो कौटिल्य चाणक्य की नीति होती है कि दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है, तो दोनों दुश्मन मिलकर दोस्त बने हुए हैं और भारत के लिए strategically, militarily, politically, economically, socially and culturally, यह हर एक डायमेंशन में अगर सोचे तो ये हमारे लिए एक खतरे की घंटी है। चलो अब हम इसे यहीं समाप्त करते हैं। CPEC प्रियोजना क्या था और भारत जो है इसको लेकर चिंतित क्यों रहता है, आज हम अब इसे यहीं समाप्त करते हैं। And if you are the first time on my channel then like, like it, share it as well as subscribe it, also press the bell icon. And if there were any queries, comments, suggestion, advice, you may comment in the comment box. Thank you once again. Have a great day.